अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राशिद मिनाज और आप देख रहे हैं automation spot. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं S7200 plc के साथ हम E M two thirty two module use करेंगे और इसकी स्केलिंग करेंगे। सो, आपको इस मॉड्यूल के बारे में बताता चलूँ मैं कि इस मॉड्यूल में टू आउटपुट है जो कि वोल्टेज आउट वोल्टेज आउट करता है एंड करंट आउट करता है। सो, आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं और इसकी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बता दूं। ये two analog output and twelve bit and plus minus ten volt output module है ये, ठीक है ना। सो, हम इसको प्लस टेन वोल्ट और माइनस टेन वोल्ट दोनों यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के लिए। तो वीडियो में जाने से पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं हम इसकी प्रोग्रामिंग की तरफ चलेंगे और बाकी बकिया तमाम चीज़ें देखेंगे, इसको स्केलिंग किस तरीके से करते हैं। यहाँ पर आपको वायरिंग भी दिखा दूँ मैं कि यहाँ पर सिंपली करना कुछ नहीं है, सिंपल है। यहाँ पर आपने जस्ट एम को एम के साथ अटैच करना है और एल प्लस को एल प्लस के साथ अटैच करना है। ये हमारा पावर हो गया जो कि 24 वोल्ट पावर इनपुट होगा और यहाँ से जो हमारा वोल्टेज है एनालॉग आउटपुट होगा। सो, मैं आपको बाकी प्रोग्राम में भी दिखाऊंगा, आप देखेंगे कि किस तरीके से हमारा ये आउटपुट जो है स्केल होगा, वेरी करेगा। तो इसकी स्केलिंग हम देखेंगे प्रोग्रामिंग में स्टेप सेवन Microwin स्टेप सेवन में सॉफ्टवेयर में। So stay tune with us.
Subscribe करें automation spot को और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करें। प्रेस करने के बाद ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपको सबसे पहले मिले।
सो दोस्तों, यहाँ पर हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन में आ चुके हैं। यहाँ पर क्लियर मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत ही इजी है इसका स्केलिंग करना, कोई डिफिकल्ट नहीं है। सबसे पहले हम यहाँ पर एक मूव का कमांड ले लेते हैं वर्ड, क्योंकि हमारा ये 12 बिट मॉड्यूल है तो इसको मूव का कमांड वर्ड होगा, ठीक है। सो यहाँ पर जो है हमने सबसे पहले इनपुट जो देना है, हम किसी Data Register में अपने इनपुट वैल्यू दे देंगे। लेट सपोज कर लेते हैं हम, हमारा जो एम डब्ल्यू ज़ीरो में हम जो भी डेटा दें हमारा वो आउट करे ए क्यू W zero, यानी कि हमारे पास जो मॉड्यूल है उस मॉड्यूल में सिर्फ दो ही आउटपुट है। तो पहला आउटपुट जो है हमारा होगा वो A Q W zero and दूसरा ए क्यू डब्ल्यू वन। तो फिलहाल हम जो यूज़ कर रहे हैं A Q W zero, same as it is आप दूसरा पोर्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास जो मीटर अटैच था वीडियो में आपने देखा था कि वो जस्ट ए क्यू डब्ल्यू ज़ीरो में अटैच था। तो यहाँ पर मैं इसको सिंपली कंपाइल करता हूँ, ठीक है। और कंपाइल करने के बाद इसको मैं डाउनलोड करूँगा अपने पीएलसी में, और डाउनलोड करके बाकी चीज़ें हम वहाँ पर देखते हैं ऑनलाइन। सो यहाँ पर ये कंपाइल नहीं हो पा रहा है, तो यहाँ पर एरर है जिसकी वजह से हमें यहाँ पर एक special memory contact always on का लेना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट लेता हूँ नॉर्मली ओपन का SM0.0 एंड देन इसको कंपाइल करूँगा तो एरर हमारा ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद मैं जाऊँगा यहाँ से डाउनलोड में, इसको डाउनलोड करते हैं अपने प्रोग्राम को पीएलसी में। बाकी वहाँ पर हम स्केलिंग देखते हैं किस तरीके से स्केलिंग करते हैं। सो यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है हमारे पीएलसी में, और यहाँ पर मैं कोई भी वैल्यूज पुट करता हूँ 3200। तो आप वीडियो में भी फोकस करें कि साथ साथ मीटर हमारा वोल्ट शो करना शुरू कर दिया। सो फर्दर आप वीडियो देखें और बाकी री एडिट यहाँ से Data Register में हम कोई भी वैल्यूज़ को मूव कर रहे हैं तो साथ साथ हमारा मीटर भी वहाँ से एनालॉग आउटपुट को मूव कर रहा है, चेंज कर रहा है। तो हर तरीके से हम यहाँ से डेटा को मूव चेंज करके माइनस में प्लस में सब चीज़ें देख लेंगे और देखने के बाद हम सो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि एनालॉग मॉड्यूल EM232 से रिलेटेड था। सो नेक्स्ट वीडियो में जो बताने वाला हूँ आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं बताऊंगा आप लोगों को HMI के साथ किस तरीके से S7200 PLC को अटैच करेंगे। सो यहाँ पर जो भी डेटा हमने वैल्यू पुट किया है VM0 में, तो वो हमें एनालॉग आउटपुट की सूरत में वो कन्वर्ट करके वोल्ट आपने मीटर में चेक कर लिया, माइनस में भी प्लस में भी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।